नमस्कार, मैं निधि रतन, आप देख रहे हैं nationaldastak, तस्वीर भारत की। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए। देखा आपने वीडियो, किस तरीके से सावन के महीने में ओबीसी समाज और एससी समाज धर्म बचाने के लिए सड़कों पर निकल चुका है। इतना ज्यादा धर्म की आड़ में खोता जा रहा है कि उसको अपना हक अधिकार का हनन होते हुए नजर नहीं आ रहा है। किस तरीके से महंगाई अपनी चरम सीमा पर है, किस तरीके से बेरोजगारी अपनी चरम सीमा पर है, ये सब ना देखते हुए उसने कसम खाई है हिंदू राष्ट्र बनाने की, उसने कसम खाई है इस देश को राम राज्य बनाने की, उसने कसम खाई है धर्म बचाने की, उसने कसम खाई है जय श्री राम के नारे लगाकर डंडा और झंडा उठाने की। सोचिए किस तरीके से कांवड़ को MODI और YOGI की पिक्चर के साथ दिखाया गया है, किस तरीके से पीछे YOGI आदित्यनाथ का और आगे प्रधानमंत्री का फोटो लगाकर कांवड़ लेने जा रहे हैं हरिद्वार। ये हो गई है हमारे देश की हालत, ये हो गई है हमारे युवाओं की हालत कि किस तरीके से धर्म के नाम पे युवाओं के भविष्य से खेल रही है ये सरकार। मैं किसी की भावना को आहत नहीं पहुंचा रही हूँ, लेकिन कब सच्चाई पे बात होगी? आप कब तक धर्म के नाम पर भटकते रहेंगे? सरकार यही चाहती है कि तमाम मुद्दों से आप भटक जाएं, सिर्फ धर्म की चादर ओढ़कर, और आप सरकार से सवाल ना करें। सोचिए, इतनी अंधभक्ति, वो भी सरकार के प्रति। सरकार से तो सवाल होना चाहिए। इस तरीके से ये युवक कावड़ लेने जा रहा है और किस तरीके से उस कावड़ पर फोटो लगाया गया YOGI आदित्यनाथ का और प्रधानमंत्री का। क्या उनसे वो सवाल करेगा? क्या उस परिवार के जो बच्चे होंगे उनका उज्जवल भविष्य तय हो पाएगा? ये कावड़ उठाने से महंगाई खत्म हो जाएगी? ये कावड़ उठाने से उसके बच्चों को रोजगार मिल जाएगा? या कावड़ उठाने से उसके बच्चों का उज्जवल भविष्य बन जाएगा? आपको सरकार सिर्फ भटका रही है और इस बात पर भी अगर किसी की भावना आहत हो जा रही है तो आपकी भावना बेहद कमजोर है। इसको अपने कंट्रोल में रखिए, अपने सेंटिमेंट्स को कंट्रोल में रखिए और आपकी भावनाएं वहां आहत होनी चाहिए जब आपके फंडामेंटल राइट्स की बात हो, जब आपके हक अधिकारों की बात हो, जब आपके रोजगार की बात हो। क्योंकि इस देश में भय, भूख, भ्रष्टाचार पे बात ना करके धर्म की चादर उड़ाकर जनता को भटकाने की कोशिश की जा रही है। सरकार तमाम तरीके के एजेंडे कर्मकांड कर कर आपको भटकाती रहेगी और आप उसके जाल में फंसते चले जाएंगे, क्योंकि सरकार नाकाम हो गई है अपनी नीतियों में, सरकार फेल हो गई है अपनी रणनीतियों में। क्योंकि सरकार को सिर्फ मंदिर के मुद्दे से ही वोट मिल जा रहा है तो वो क्या करेगी स्कूल कॉलेज देकर, वो क्या करेगी रोजगार देकर, वो क्या करेगी नौकरियां देकर, वो क्या करेगी युवाओं का उज्जवल भविष्य बनाकर, जब उसका काम धर्म की अफीम चटाकर ही हो रहा है।
लेकिन ये सोचने वाली बात है कि आपका भला कावड़ उठाने से या त्रिशूल उठाने से या घंटा बजाने से नहीं चलने वाला है। आपका धर्म एक निजी मसला है, आपका धर्म एक आपकी पर्सनल लाइफ का एक हिस्सा है, लेकिन पूरी लाइफ नहीं है आपकी, आपके बच्चों का पूरा जीवन नहीं है। जनता पार्टी के नेता, अभिनेता, प्रवक्ता के बच्चे तो बाहर विदेशों में पढ़ रहे हैं और आपका बच्चा कावड़ उठा रहा है, आपका बच्चा धर्म का बोझ उठाकर सड़कों पर दर दर भटक रहा है और आपको लग रहा है कि हम राम राज्य में रह रहे हैं, इस देश को विश्व गुरु बनाएंगे। एक तरफ जब चाइना हमारे बॉर्डरों पर घुस रहा है और दूसरी ओर हम 5G की बात कर रहे हैं, लेकिन हम युवाओं की स्थिति जब देखते हैं तो बेहद ज़्यादा दुख होता है। सोचिए किस तरीके से युवाओं को नशे की लत लगाकर, धर्म की चादर उड़ाकर भटकाने की कोशिश कर रही है ये सरकार। क्योंकि सरकार से रोजगार की बात नहीं हो सकती, इस सरकार से रोजी रोटी की बात नहीं हो सकती है। इस देश में बिना फ्री टैक्स फिल्म दिखाई जाती है the Kashmir file, लेकिन खाने पीने की चीजों पर टैक्स लगा रही है ये सरकार। जिस देश में रोटी पर भी टैक्स लग जाए तो समझो उस देश की बर्बादी तय है। इस देश में श्रीलंका से भी बदतर हालात होंगे। देश में शिक्षा की कमी है, इस देश में जागरूकता की कमी है, क्योंकि यहाँ पर धर्म पर लोगों के ज़्यादा भावना आहत होती है, धर्म को लेके लोगों के सेंटिमेंट्स हर्ट्स होते हैं। तमाम तरीके के, एक NUPURSHARMA नाम की महिला का भड़काऊ बयान आता है, तमाम लोग अपने मुद्दों से भटक जाते हैं। अरे सरकार तो लगातार ऐसे लोगों को आगे करती रहेगी, लेकिन आप अपने हिस्से की ईमानदारी रखिए, अपने बच्चों के प्रति, अपने आने वाले भविष्य के प्रति, कि हमें सरकार से सवाल करना है, रोजी रोटी को लेके हमें सरकार से सवाल करना है, अधिकारों को लेके हमें सरकार से सवाल करना है, संविधान को लेके। और सरकार वो सब धीरे धीरे खत्म कर रही है और आप लगातार टांग कर सड़कों पर चलते रहिए, धर्म की चादर ओढ़कर, कावड़ उठाकर, YOGI आदित्यनाथ का फोटो लगाकर, MODI का फोटो लगाकर। इससे आपका भला नहीं होने वाला, इससे आपके बच्चों को रोटी नहीं मिलने वाली, इससे आपके बच्चों को नौकरी नहीं मिलने वाली। आपको पढ़ना होगा, लिखना होगा। सरकार कितने कॉलेज यूनिवर्सिटी की बात करती है, सरकार कब स्वास्थ्य पे बात करेगी, सरकार कब आपके बच्चों के आने वाले सपनों पे बात करेगी? लेकिन सरकार नाकाम हो चुकी है, फेल हो चुकी है और साथ ही आपको भटकाने की कोशिश कर रही है। 8 साल बेमिसाल, विश्व गुरु, विदेश में डंका बज रहा है, तमाम इस तरीके की चीजें आपके सामने परोस रही है और आपको समझ नहीं आ रहा है। चलिए दूसरी बड़ी खबर, खुशी की खबर भी कह सकते हैं और दुखद भी खबर कह सकते हैं। खुशी की बात इसलिए क्योंकि भारत की आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी है।
15वीं राष्ट्रपति बनने का सौभाग्य भारत की पहली राष्ट्रपति महिला को जाता है, द्रौपदी मुर्मू को। तो बहुजन समाज के लिए खुशी की बात है, लेकिन दुख की बात यह है कि जिस तरीके से रामनाथ कोविंद राष्ट्रपति होने के बाद भी कास्ट एट्रोसिटी कम नहीं हुई, जातीय भेदभाव खत्म नहीं हुआ, क्या सवाल खड़ा होता है कि आदिवासी समाज का भला होगा? क्या आदिवासी समाज के साथ जिस तरीके की बर्बरता की जा रही है वो खत्म होंगे? खैर, मैं बात करूंगी संविधान की वर्सेस मनुस्मृति की, किस तरीके से मनुस्मृति पर संविधान हावी होता जा रहा है। ब्राह्मण ही मंदिर का पुजारी बन सकता है, ये मनुस्मृति की देन है, लेकिन दलित आदिवासी भी भारत का राष्ट्रपति बन सकता है, ये डॉक्टर अंबेडकर के संविधान की देन है। भारत गणराज्य की प्रथम आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनने पर श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी को बधाई, हुल जुहार। ये है भारत की एक अच्छी तस्वीर कि मनुस्मृति में महिलाओं को दासी, पैर की जूती समझा जाता है और एक संविधान ही ऐसा है कि महिलाओं को सशक्त बनाता है और आदिवासी समाज की प्रथम महिला को राष्ट्रपति के पद पर बिठाता है। ये है संविधान की देन। लेकिन भारतीय जनता पार्टी लगातार उस चीज़ को ख़त्म कर रही है, क्योंकि बहुजन समाज जब पढ़ेगा तभी तो आगे बढ़ेगा। इसलिए सरकार कॉलेज यूनिवर्सिटी पर ताले लगा रही है। सोचिए, दिल्ली यूनिवर्सिटी के मैंने लास्ट खबर आपको सुनाई थी कि किस तरीके से वहां पर आरएसएस का कब्जा हो चुका है। आरएसएस ने तमाम कॉलेज यूनिवर्सिटी को हाईजैक कर लिया है, लेकिन जो सरकार से सवाल करता है, जैसे जेएनयू हुआ, एएमयू हुआ, वहाँ के बच्चों को वो देशद्रोही घोषित कर देते हैं, उनके ऊपर यूएपीए लगा देते हैं, उनको जेल की सलाखों के पीछे भेज देते हैं, क्योंकि सरकार को बहुत डर लगता है अपनी आलोचना से और सरकार को डर लगता है हक अधिकार मांगने से, क्योंकि सरकार ने सिर्फ काम किया है धर्म के नाम पर। सरकार ने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, स्वास्थ्य पे काम ही नहीं किया, उसमें वो फेल हो गई है। और आज ही के दिन 22 जुलाई 1947 को डॉक्टर BR Ambedkar ने अशोक चक्र को राष्ट्रीय ध्वज में शामिल किया था। ये बेहद ज़्यादा गर्व की बात है। लेकिन सरकार जो है, भारतीय जनता पार्टी के नेता, अभिनेता, प्रवक्ता जो हैं, वो राष्ट्रीय चिन्हों से कैसे खिलवाड़ कर रहे हैं, इस पे किसी की भावना आहत नहीं होगी, इस पे किसी को विरोध नहीं करना है, इस पे डंडा नहीं उठाना है, इस पे झंडा नहीं उठाना है, इस पे पत्थर नहीं उठाना है, क्योंकि सरकार जो कर रही है आंखों पे पट्टी बांधकर जनता उनकी बातों पर भरोसा कर रही है। इसलिए आपको बोलना होगा कि इतिहास से खिलवाड़ करना सरकार को शोभा नहीं देता। सरकार को काम करना चाहिए मानव अधिकारों पे, सरकार को काम करना चाहिए ST SC minority के अधिकारों का जो हनन हो रहा है उस पर कब बात करेगी, उस पर कब काम करेगी। कहने के लिए तो वो राष्ट्रपति को बना रही है आदिवासी समाज से, लेकिन कहाँ आदिवासी समाज की स्थिति बेहतर हो पाई है। आज भी उनकी ज़मीनों पर छीना जाता है और कॉरपोरेट घरानों को दे दिया जाता है। अंबानी अडानी के एम्पायर को खड़ा किया जा रहा है। ये है भारत की तस्वीरें जो आपको नहीं दिखाई जाती। लगातार हम आपको बताते हैं कि आपके लिए हक अधिकारों के लिए बात करना ज़्यादा ज़रूरी है। धर्म तभी बच पाएगा जब आपके पेट में रोटी होगी, धर्म तभी बच पाएगा जब आपके बच्चे सशक्त होंगे, क्योंकि धर्म की चादर पहनने से, धर्म का चोला पहनकर सड़कों पर रात भर चलने से आपके बच्चे का उज्जवल भविष्य नहीं बन जाएगा। आने वाले बच्चे को डॉक्टर कलेक्टर नहीं बना देगा। इसलिए आपको तय करना है कि धर्म आपके लिए तभी जरूरी है जब आपका पेट भरा हो, आपका स्वास्थ्य के लिए सरकार काम कर रही हो, आपके लिए शिक्षा के लिए काम कर रही हो। और आपको तय करना है कि आपको अधिकारों की सरकार से बात करनी है कि सरकार जो है आपको भटकाने की कोशिश करे। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और जिस जिसकी भावना आहत हो रही है तो वो मानव अधिकारों पर अगर भावना आहत करे तो ज़्यादा अच्छा। आपकी क्या प्रतिक्रिया है? आप अपनी राय मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। शुक्रिया।
nationaldastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो nationaldastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। nationaldastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।